Hi friends, welcome to my channel wangxian cute love story. तो चलिए फ्रेंड्स, हम अपनी स्टोरी college badAss boy का नेक्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करें। तो चलिए अब हम अपनी स्टोरी शुरू करते हैं। लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि जब ईबो जान से को हट कर देता है तो जान पूरी तरीके से टूट जाता है। वह रोज और ईबो को इतना करीब देख के उसे बहुत तकलीफ होती है। वह जब अपने घर पहुंचता है तो वह देखता है कि उसका कजिन ब्रदर जॉन उसे मिलने आया होता है। जॉन उसे देख के वो जान से पूछता है, जान क्या बात है, तुम इतना सैड क्यों? तभी जान जॉन को सब कुछ बता देता है। एक पल के लिए तो जॉन ये सब कुछ सुन के बहुत सैड हो जाता है। वो कहता है क्या? तभी एक जॉन जान कहता है हाँ। उसे लगता था कि ईबो उससे प्यार करता है, लेकिन नहीं, वो तो कॉलेज का प्ले बॉय है। तभी जॉन जान के कान में कुछ कहता है। जान एकदम शॉक हो जाता है। वो कहता है क्या? जॉन कहता है प्लीज़ एक बार मेरे लिए, मैं चाहता हूँ, मैं एक बार बस उसे देखना चाहता हूँ। जान ओके कह देता है। नेक्स्ट डे वो लोग कॉलेज जाते हैं। जैसे ही वो जान को जॉन के साथ देखता है तो उसे इतना जेलस फील हो रहा था, इतना जेलस कि उसे कंट्रोल नहीं हो रहा था। वो अपने हाथों की मुट्ठियों को बीच लेता है और गुस्से से जान और जॉन की तरफ देखने नहीं लगता है। जॉन जब ईबो को ऐसे देखता है तो वो जान के कमर में अपना हाथ डाल लेता है। यह देखकर तो ईबो और ज़्यादा जेलस हो जाता है। उसे इतना गुस्सा आ रहा था। तभी रोज ईबो का हाथ पकड़ने की कोशिश करती है। ईबो गुस्से में रोज का हाथ झटक देता है और उसे बुरी तरह गुस्से में देखने लगता है, जिससे रोज डर जाती है और वो ईबो से दूर हो जाती है। ईबो जान से कहता है, जान मुझे तुमसे बात करनी है। लेकिन जान कहता है, ईबो मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। तभी ईबो कहता है जान, लेकिन जान ईबो की एक भी बात नहीं सुनता और वो जॉन को वहाँ से लेके कॉलेज के अंदर चला जाता है। शुयांग ईबो को देख रहा था, जिस तरह से ईबो जेलस हो रहा था, ईबो को गुस्सा आ रहा था। शुयांग ईबो को शांत करने की कोशिश करता है, लेकिन ईबो ईबो के अंदर तो इतना गुस्सा था कि वो खुद को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा था। तभी अब हम जान को देखते हैं। जब जान और जॉन दोनों अंदर कॉलेज के चले जाते हैं तो जॉन जान से कहता है, जान तुम जानते हो वो लड़का तुमसे बहुत प्यार करता है। जान कहता है कैसी बातें कर रहे हो, वो मुझसे प्यार नहीं करता। जॉन कहता है मैं कह सकता हूँ, मैंने उसकी आंखों में वो जलसी देखी है, तुम्हें पता है वो मुझे देख के कितना जलस है। उसका बस चले तो वो मुझे कम से कम दस पंद्रह पंच मारेगा, पता है तुम्हें।
जान एक स्माइल करता है और कहता है, बिल्कुल नहीं, वो तुम्हें कुछ भी नहीं करेगा। वो इस कॉलेज का प्ले बॉय है, उसे लोगों के साथ खेलना अच्छा लगता है। जॉन कहता है, नहीं जान, वो तुमसे बहुत प्यार करता है और मैं प्रॉमिस करता हूँ ये बात मैं उसके मुंह से ही कहलवा के रहूँगा कि वो तुमसे प्यार करता है। जान शॉकिंगली जॉन की तरफ देख रहा था। जॉन एक स्माइल करता है। तभी वो ईबो और शुयांग मिंग्याओ को आते हुए देखता है तो वो उन लोगों को देख के जान के फोरहेड पर किस कर लेता है। जान बड़ी बड़ी आंखें करके जॉन को देख रहा था। तभी जॉन कहता है, डियर मैं तुम्हें लेने आऊँगा कॉलेज के बाद, तुम्हारी कॉलेज कितने बाद कितने बजे फ्री होते हो तुम? जॉन कहता है, चार बजे। तो जॉन कहता है, ठीक है मैं चार बजे तुम्हें लेने आऊँगा, ठीक है, और वैसे तुम्हारा कॉलेज कॉलेज बहुत ब्यूटीफुल है। ऐसा कह के एक स्माइल करके वहाँ से चला जाता है। जान ये जब जो ईबो ये देखता है तो उसे इतना गुस्सा आता है, इतना गुस्सा आता है कि वह अपने हाथों की मुट्ठियों को भींच लेता है और गुस्से में जान को देखने लगता है। एक पल के लिए तो जान जान भी ईबो के गुस्से से डर जाता है, लेकिन थोड़ी देर भी वो खुद को संभालता है और मिंग्याओ से कहता है, मिंग्याओ क्लास में चलो, हमारी क्लास शुरू होने वाली है। मिंग्याओ जान की तरफ देखता है और जान से कहता है, जान क्या वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? तभी जान कहता है, मिंग्याओ मैंने कहा ना क्लास में चलो, और वो वहाँ से जान मिंग्याओ को लेके चला जाता है। जान जान ईबो की तरफ एक बार भी नहीं देखता क्योंकि उसे ईबो के उस गुस्से वाले चेहरे से बहुत डर लग रहा था। उसे पता था इस टाइम ईबो बहुत गुस्से में है। तभी वो मिंग्याओ को वहाँ से लेके चला जाता है और ईबो जाते हुए जान को देख रहा था, उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। तभी शुयांग ईबो से कहता है, ईबो तुम्हें नहीं लगता तुम्हें कुछ करना चाहिए? ईबो कहता है, कोई उसे ऐसे किस कैसे कर सकता है और वो किसी को भी अपने इतनी करीब कैसे आने दे सकता है? शुयांग कहता है, ईबो खुद को संभालो, क्या कर रहे हो तुम्हें पता है तुम? लेकिन ईबो ईबो तो बस गुस्से में, गुस्से की वजह से इतना पागल हो रहा था। वो कहता है, मुझे उससे बात करनी होगी। शुयांग कहता है, ईबो तुम तुमने ही तो उससे कहा है ना कि तुम रोज से एंगेजमेंट करने वाले हो, तुम उससे क्या कहोगे? या तो जाकर उसे सच बता दो। तभी ईबो अपने सेंस में आता है और कहता है, नहीं मैं उसे सच नहीं बता सकता, अगर मैंने उसे सच बताया तो पता नहीं वो, वो डैड उसके साथ क्या करेंगे। तो शुयांग कहता है, तो क्या तुम चाहते हो वो किसी और को हो जाए? ईबो कहता है, बिल्कुल नहीं, वो मेरे अलावा किसी का नहीं है, समझे तुम? ऐसा कह के वो जोर से ईबो के ऊपर चिल्लाता है, सॉरी ईबो शुयांग के ऊपर चिल्लाता है। शुयांग कहता है, ईबो मेरे ऊपर चिल्लाने से कुछ भी नहीं होगा, तुम्हें जाना होगा और कुछ ना कुछ तो करना होगा, समझे तुम? ऐसा करके वो ईबो को क्लास में ले जाता है।
जब वो लोग क्लास में थे, ईबू का तो क्लास में बिल्कुल ध्यान ही नहीं था। उसे तो बस वो जान और जॉनी उसकी आंखों के सामने आ रहे थे। वो इतना गुस्से में पागल हो जाता है कि वो क्लास अटेंड नहीं करता और क्लास से बाहर आ जाता है। वो वो जान की क्लास के बाहर आके खड़ा हो जाता है क्योंकि उसे जान से बात करनी थी और वो गुस्से में पागल हो रहा था। तभी वो देखता है कि जान की क्लास से उसके टीचर निकल के बाहर आ जाते हैं। जैसे ही टीचर बाहर जाते हैं, ईबू जल्दी क्लास में जाता है और जान का हाथ पकड़ के उसे क्लास से बाहर खींच लाता है। जान उसकी तरफ शॉकिंगली देख रहा था। वो कहता है, ईबू छोड़ो मुझे, क्या कर रहे हो तुम? ईबू कहता है, मुझे तुमसे बात करनी है। जान कहता है, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, मैंने कहा ना छोड़ो मेरा हाथ, अगर तुमने मेरा हाथ नहीं छोड़ा तो तुम सोच लेना मैं तुम्हें एक पंच लगा दूंगा। ईबू कहता है, वो तो देखेंगे बाद में, मुझे बाद में पंच मारना, लेकिन अभी मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। जान कहता है, छोड़ो मुझे, मुझे हर्ट हो रहा है। तभी ईबू गुस्से में उसकी तरफ देखता है और कहता है, मुझे भी तुम्हारी हरकतों से हर्ट हो रहा है। जान कहता है, मैंने क्या किया है ईबू? ईबू कहता है, तुम्हें नहीं पता तुमने क्या किया है? जॉन तो ईबू कहता है, बिल्कुल नहीं, मैंने कुछ भी। ईबू कहता है, तुम्हें नहीं पता तुमने क्या किया है? जान कहता है, क्या किया है मैंने, और छोड़ो मेरा हाथ, मुझे इस तरीके से मैंने तुम्हें पहले भी कहा है, मुझे कभी टच मत करना, समझे तुम? ऐसा कह के वो ईबू से खुद का हाथ छुड़ाने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन ईबू की पकड़ इतनी मजबूत थी कि वो जान को छोड़ता ही नहीं है और सीधा ऊपर टेरेस पर ले जाता है और वहाँ का डोर लॉक करके वो ईबू को, जान को वहीं दीवार के सहारे पुश कर देता है। वो जान से कहता है, जान ये सब क्या चल रहा है? जान ईबू की तरफ देखता है और कहता है, क्या चल रहा है, क्या क्या मतलब है, क्या चल रहा है? जान ईबू कहता है, वो लड़का कौन है? जान उसकी तरफ देखता है और कहता है, मैंने बताया था ना उसका नाम जॉन है। जान कहता है, वो नहीं, वो लड़का तुम्हारे इतने क्लोज क्यों है? जान कहता है, क्योंकि वो मेरा फ्रेंड है। फ्रेंड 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 है वो तुम्हारा। अगर फ्रेंड है तो तुम्हें इस तरीके से तुम्हारी कमर में हाथ डालेगा, तुम्हें किस करेगा? जान एक स्माइल करता है और कहता है, वो मेरा फ्रेंड है, मेरे साथ कुछ भी करे तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? ईबू कहता है, जान। जान कहता है, ईबू मेरी बात सुनो, तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, कौन मुझे किस कर रहा है, कौन मेरी कमर में हाथ डाल रहा है, वो मेरी प्रॉब्लम है, तुम्हारी नहीं, समझे तुम? और नेक्स्ट टाइम से याद रखना, मुझे कभी भी टच मत करना।
ईबो को इतना गुस्सा आता है कि वो जान को दीवार के सहारे पुश कर देता है और फोर्सफुली उसके लिप्स को कैप्चर कर लेता है। वो जान को किस करने लगता है। जान ही देखता है तो अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके बस ईबो को देखने लगता है। वो ईबो से खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ईबो ईबो तो और फोर्सफुली जान को किस करने लगता है। तभी जान उसे दूर, खुद से दूर धक्का देता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे किस करने की? ईबो कहता है, अच्छा लेकिन तुम्हें तो मेरा किस करना पसंद है ना, तुम्ही ने तो कहा कि तुम्ही ने तो कहा था ना कि मैं जब तुम्हें किस करता हूँ तो तुम्हें बहुत अच्छा लगता है। जान उसकी तरफ गुस्से में देखता है और बोलता है, क्योंकि मैं बेवकूफ़ था, तुम जानते हो मुझसे बड़ा बेवकूफ़ इस दुनिया में कोई नहीं है, जिसे ये लगा था कि तुम तुम सुधर चुके हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता ईबू, तुम जैसे हो वैसे ही रहोगे और वैसे भी तुम मुझसे दूर रहो, समझे? तुम तुम मेरे साथ खेलना चाहते थे ना, खेल चुके हो, अब तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? अब मेरे पास कुछ भी नहीं है तुम्हारे लिए। ईबो ये सुनता है तो वो जान से कहता है, जान देखो कोई भी तुम्हें टच नहीं कर सकता। जान कहता है, क्यों नहीं कर सकता है मुझे कोई टच? मैं जो मैं चाहूँ वो इंसान मुझे टच नहीं कर सकता है, लेकिन हाँ पर तुम मुझे टच नहीं कर सकते, समझे तुम? नेक्स्ट टाइम से मुझसे दूर रहना, अगर तुमने मुझे टच करने की कोशिश की तो याद रखना। तभी ईबो जान का हाथ पकड़ता है और उसे अपनी तरफ कर लेता है और कहता है, अगर उसने नेक्स्ट टाइम तुम्हें टच किया तो मैं उसकी ऐसी हालत करूँगा कि उसे समझ भी नहीं आएगा उसके साथ हो क्या रहा है। जान शौक हो जाता है, वो ईबो से कहता है, ईबो ये क्या पागलपन है, और वैसे भी एक बात बताओ, तुम मेरे साथ खेलना चाहते थे, तुम जी भर के खेल भी लिए, अब तुम्हें मुझसे क्या चाहिए? ईबो उसकी तरफ देख रहा था। तभी जान कहता है, अब अब मेरे पास कुछ भी नहीं है ईबो तुम्हारे लिए, जो कुछ था तुमने सब कुछ ले लिया मेरा, मेरे पास कुछ नहीं है अब। अब प्लीज़ मुझे जीने दो मेरी लाइफ को आराम से। तुम क्या चाहते हो? तुम अपनी ज़िंदगी में जितना चाहे उतना एंजॉय करो। मैं मैं तुम्हारी याद में बैठ के रोऊं कि तुमने मेरे साथ क्या किया है? तो मिस्टर ईबो मैं वो नहीं हूँ कि तुमने मेरे साथ जो कुछ किया उसके लिए मैं बैठ के रोऊं। नहीं, मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ूंगा। और हाँ सुनो, मैं जॉन से शादी करूंगा, समझे? तभी वो कहता है, क्या क्या कहा तुमने? तो जान कहता है, हाँ मैं जॉन से शादी करूंगा क्योंकि मैं उसे पसंद करता हूँ।
और वैसे भी तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है? तभी ईबू कहता है, क्या तुम मुझसे प्यार करते हो? जान एक पल के लिए तो साइलेंट हो जाता है, वो कुछ नहीं कहता, लेकिन तभी कहता है, क्यों, हम दोनों भी कौन सा एक दूसरे से प्यार करते थे? क्या हम दोनों ने कभी एक दूसरे को कन्फेस किया कि हम प्यार करते हैं? फिर भी हमने वो सब कुछ किया। तो जॉन तो मेरा फ्रेंड है, धीरे धीरे मैं उससे प्यार भी करने लगूंगा, समझे तुम? जान उसकी तरफ गुस्से वाली नज़रों से देख रहा था। वो जा ईबो से जान से कहता है, जान मैं तुमसे लास्ट टाइम कह रहा हूँ, तुम मुझसे दूर रहोगे। अगर तुमने मुझे नेक्स्ट टाइम मैंने तुम्हें उस लड़के के साथ देखा तो मुझे नहीं पता मैं क्या करूँगा। तभी जान कहता है, ईबो और मैं भी तुम्हें लास्ट टाइम बोल रहा हूँ, अगर तुमने नेक्स्ट टाइम से मुझे इस तरीके से टच किया या मुझे इस तरीके से खींच कर मेरी क्लास से लेके आए तो मुझे नहीं पता मैं क्या करूँगा, समझे तुम? ईबो कहता है जान, जान कहता है ईबो और हाँ एक और बात, मुझसे और जॉन से दूर रहो, तुम्हारी लाइफ है ना तुम्हारी, रोज तुम अपनी गर्लफ्रेंड के साथ टाइम क्यों नहीं स्पेंड करते? तुम अभी भी मेरे पीछे क्यों पड़े हुए हो? बताओ मुझे, तुम क्यों नहीं जाते अपनी गर्लफ्रेंड के पास जो सारा टाइम, हाँ जिससे तुम शादी करने वाले हो, क्यों नहीं उसके साथ रहते? और क्या हुआ, जाओ, तुम तुम्हारे लगे तो कितनी सारी लड़कियां हैं जो तुम्हें किस करना चाहती हैं, तुम्हें सब कुछ दे सकती हैं। ऐसे भी मेरे साथ तो तुम्हारा पेट भर चुका है ना, तुम एक मैन ट्राई करना चाहते थे वो कर चुके हो, और भी करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन मुझे छोड़ दो, समझे तुम? ऐसा कहता है। और ईबू जान को देखता है और जान से कहता है जान, जान गुस्से में ईबू को देखता है और वहाँ से चला जाता है। ईबू जान को जाते हुए देखता है तो दीवार में अपना हाथ मारते हुए कहता है जान, लेकिन जान ईबू की कोई बात नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है। उसे बहुत तकलीफ हो रही थी कि उसने जान को, ईबू को इतना हर्ट किया, इतना कुछ कह दिया, लेकिन वो भी तो हर्ट है, वो क्या करे, इसलिए वो खुद को थोड़ा संभालता है और अपने मन में कहता है ईबू मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा, तुमने जो कुछ मेरे साथ किया है, समझे तुम? अब हम ईबू को देखते हैं। ईबू ईबू की आंखों से आंसू निकल आए थे, वो जलस और गुस्से में, लेकिन उससे भी ज़्यादा जान ने जो कुछ उससे कहा था उस वजह से वो बहुत हर्ट हो गया था। उसे उसे इतना बुरा फील हो रहा था कि जान ने कैसे कहा कि वो उससे शादी करेगा, लेकिन वो वो उस लड़के से शादी कैसे कर सकता है? जान तो बस मेरा है, मे, मेरा है जान, मैं मैं जान को, को कुछ दूर नहीं जाने दे सकता, मुझे कुछ तो करना होगा। मैं अगर अगर जान मुझसे दूर चला गया तो। ईबू तो बस यही सोच सोच के पागल हो रहा था।
ईबो ईबो इतना गुस्से में आ चुका था। वो अपने मन में सोचता है, मुझे जल्दी ही कुछ करना होगा। अगर जान मुझसे दूर चला गया तो मैं जी नहीं पाऊंगा उसके बिना, ऐसा कहता है और वो जल्दी से नीचे आता है। नीचे आता है तो हम शुयांग को देखते हैं। शुयांग ईबो को देखता है और ईबो से कहता है, ईबो तुम कहाँ थे? रो, रोज तुम्हें कब से ढूंढ रही है। तुम जानते हो उसने तुम्हारे डैड को भी कॉल किया कि तुम कॉलेज में उसे मिल नहीं रहे हो। वो तो अच्छा है उसने जान को देख लिया, इसलिए उसने बोला कि तुम यहीं कहीं होगे। अगर वो जान भी नहीं दिखता तो उसे लगता कि तुम जान के साथ हो और वो तुम्हारे डैड से कह देती। ईबू और ज़्यादा गुस्से में आ जाता है। वो सुयांग से कहता है, पहले मुझे इस रोज़ का कुछ करना होगा। सुयांग कहता है, ईबू तुम क्या करने वाले हो? ईबू कहता है, अब तुम देखते जाओ मैं क्या करता हूँ। तो फ्रेंड नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे, आखिर ईबो क्या करेगा। क्या ईबो रोज को सबक सिखाएगा या पहले वो जान और जॉन के लिए कुछ करेगा? क्या वो जॉन को जान से दूर रख पाएगा? तो फ्रेंड नेक्स्ट पार्ट हम कल देखेंगे। बाय बाय, ठीक है।